जीत के लिए गूंज चाहिए, जीत के लिए गूंज चाहिए, आत्मविश्वास रगों में खूब चाहिए। ये आसमां भी होगा ज़मीं पर, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए, जीत की गूंज चाहिए। जी हाँ, ऐसे ही मजबूत और अटल इरादे वाले थे हमारे भारत माता के सच्चे लाल सपूत लाल बहादुर शास्त्री जी। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 2 october को लाल बहादुर शास्त्री की जयंती आ रही है। तो इस जयंती को कुछ खास बनाने के लिए, उन्हें याद करने के लिए, उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए हम क्या कह सकते हैं, क्या कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि इस जयंती को कुछ खास बनाकर आप अपने विचारों के माध्यम से उन्हें ये सच्ची श्रद्धांजलि देना चाहते हैं और एक स्पीच तैयार करना चाहते हैं, तो खास वीडियो आज आपके लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं anchor Ranjana Jain अपने चैनल में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो कहूँगी कि यदि आपने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं लाल बहादुर शास्त्री की जयंती के ऊपर अपने विचारों के द्वारा lal bahadur shastri जी को सच्ची श्रद्धांजलि देना। वो आप कैसे दे सकते हैं, कैसे अपनी स्पीच को तैयार कर सकते हैं, तो ये खास वीडियो आज आपके लिए। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जो है भारत माता के सच्चे लाल, भारत रत्न है जिनका अभियान। आओ मिलकर मनाएं उनकी जयंती, दिलाया जिन्होंने हमें ये सम्मान। ऐसे lal bahadur shastri की जयंती आज सब हम सब मिलकर मनाते हैं, ये हमारे लिए बड़े गौरव और गर्व की बात है। तो दोस्तों, अगर हम स्पीच के माध्यम से उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो हम अपनी स्पीच की शुरुआत कैसे करें। सबसे पहले तो हमें संक्षिप्त उनका परिचय बताना होगा। हमें कुछ इस तरह से बताना होगा कि लाल बहादुर शास्त्री का जन्म 2 october सन 1904 में उत्तर प्रदेश के वाराणसी से 7 मील दूर रेलवे टाउन मुगल सराय में उनका जन्म हुआ था। उनके पिताजी एक शिक्षक थे और माताजी का नाम राम दुलारी था। लेकिन दुर्भाग्यवशपूर्ण जब lal bahadur shastri जी की उम्र मात्र 1.5 वर्ष की थी तब इनके पिताजी का देहांत हो गया था। तो ऐसी अवस्था में अपने तीनों बच्चों को लेकर इनकी माताजी lal bahadur shastri की जी के ननिहाल में जाकर रहने लगी। बड़ा संघर्षमयी इनका बचपन था, लेकिन हंसते खेलते हुए गुजर गया, पता ही नहीं चला। सन 1928 में इनकी शादी हुई और इसके बाद इनके देश के प्रति समर्पण का और त्याग का सिलसिला शुरू हुआ। वैसे तो बचपन से इनमें देश प्रेम की प्रबल भावना थी, इसीलिए तो कहते हैं कि देश प्रेम के प्रबल वेग से राजनीति में प्रवेश लिया था। देश प्रेम के प्रबल वेग से राजनीति में प्रवेश लिया था। भारत की एकता और अखंडता तक के लिए जय जवान जय किसान का अटल संदेश दिया था, अटल संदेश दिया था। इस तरह से उन्होंने राजनीति में प्रवेश लेकर अपने देश के प्रति अपने समर्पणों को, संघर्षों को करके देश के प्रति अपने आप को न्यौछावर कर दिया और उस देश के लिए हंसते हंसते अपने प्राणों तक को न्यौछावर कर दिया। तो दोस्तों, अब हम इनके संक्षिप्त परिचय के बाद हम उनके जीवन के कुछ ऐसे अनमोल पहलुओं को देखते हैं जो हमारे लिए एक प्रेरणा है और जो इनका नाम इतिहास में अजर अमर कर गई है और हमेशा हम उन्हें याद करते रहेंगे। तो आज कुछ प्रेरणादायी ऐसे काम हैं उनके जो हम सुनते हैं, देखते हैं और हमें सुनने को मिले हैं, लेकिन उसमें से कुछ महत्वपूर्ण पहलू हैं जो हम आज उनके जानकर उनके महत्व को समझ सकें और उनकी गाथा को और अनूठी कर सकें। तो उसमें सबसे पहला कार्य रहेगा उनके महत्वपूर्ण कार्यों में अगर सबसे पहले काम की बात करूं तो उन्होंने अपने जीवन में पेंशन कम करके ज़रूरतमंद लोगों तक पैसा पहुंचाया। यानी कि जब स्वतंत्रता सेनानी ये लाल बहादुर शास्त्री जी थे, जब ये जेल में थे तो इनकी पत्नी को प्रति माह सिर्फ पचास रुपये की पेंशन मिलती थी। तब उन्होंने लाल बहादुर शास्त्री जी से आकर कहा कि मैंने इन पचास रुपये में से भी दस रुपये की बचत कर ली है। तब लाल बहादुर शास्त्री जी ने सोचा कि ऐसे अगर हम सब मिलकर बचत करेंगे तो हम उन ज़रूरतमंद लोगों तक पैसा पहुंचा सकेंगे और अपने देश की अर्थव्यवस्था को संभाल सकेंगे। तो उन्होंने भारतीय जन सेवाओं में जो काम करते हैं उन सबसे आग्रह किया कि अपनी पेंशन को कम करके उन पैसों को ज़रूरतमंदों तक पहुंचाया जाए, ताकि हमारे भारत में होने वाली इन समस्याओं से मुक्ति पाकर हम एक खुशहाल भारत की स्थापना को कर सकें। ऐसा महत्वपूर्ण कदम और उनका योगदान था। और गांधी जी का दूसरा महत्वपूर्ण कार्य था सभी देशवासियों से आग्रह करना कि खुद हम खेती करके अनाज का उत्पादन बढ़ाएंगे और अनाज उत्पादन करेंगे। और यह अभियान उन्होंने खुद से शुरू किया, खुद खेती करके अनाज का उत्पादन किया और इस तरह से हमारी देश में बिगड़ रही अर्थव्यवस्था को संभाला और अनाज की कमी से होने वाली परेशानियों को सामने कर उस परिस्थिति को सुधारा। ऐसा अनूठा कदम और सराहनीय उनका काम था। आज गांधी जी के साथ मिलकर उन्होंने हमारे देश की स्वतंत्रता की लड़ाई को लड़ा है और हमें एक स्वतंत्र भारत दिलाया है, जिसमें आज हम खुली सांसें खुलकर लहर पा रहे हैं। तो कहते हैं कि अंग्रेज़ों के खिलाफ, अंग्रेज़ों के खिलाफ गांधी जी के नारे करो या मरो को मरो नहीं मारो में बदल दिया। हर भारतवासी में जोश जगा दिया और गुलामी को आज़ादी में बदल दिया, गुलामी को आज़ादी में बदल दिया।
ऐसे थे हमारे लाल बहादुर शास्त्री, जिन्होंने कई महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। एक उनका सुप्रसिद्ध नारा है, जय जवान जय किसान, जो हम सब याद करते हैं और आज तक हर बच्चे बच्चे के मुंह पर यह नारा रहता है, जय जवान जय किसान। उस वक्त हमारी देश की सीमाओं पर तैनात उन जवानों और हमारे देश में उन किसानों जो अनाज का उत्पादन कर खेती कर रहे, उन जवानों और किसानों दोनों को मनोबल मिला। और जब राष्ट्रव्यापी एक उपवास की जब लहर चली थी, तब उन जवानों और किसानों को बराबर का सम्मान मिलकर उन्हें वो सम्मान और दर्जा दिया और कहने लगे कि जय जवान जय किसान देश हित का नारा था, जय जवान जय किसान देश हित का नारा था, अनाज की कमी से जिसने देश को संवारा था, जिसने देश को संवारा था। ऐसे लाल बहादुर शास्त्री के वो अनमोल सराहनीय कार्य थे जिसको आज हम सब याद करते हैं। आज कह सकती हूँ कि जितना सादा और सरल संक्षिप्त उनका जीवन था, जितने सहज प्रवृत्ति के थे, पर उनके इरादे बहुत अटल थे। उनका कद भले ही छोटा था, लेकिन उनके सपने इतने मजबूत, इतने फौलाद जैसे थे कि आज स्वर्णिम अक्षरों में भी उनका नाम लिखा जाता है और उन्हें याद किया जाता है। और ऐसे इनके सहज और सरल जीवन को देखते हुए कहते हैं कि जीवन में ये बड़े सीधे साधे थे, पर बहुत मजबूत इनके इरादे थे। जय जवान जय किसान का दिया था नारा और भारत के प्रधानमंत्री बनकर देश की किस्मत को इन्होंने था संवारा। तो ऐसी कर्मठता के व्यक्ति थे जो प्रधानमंत्री बनने के बाद भी अपने पद का इन्होंने कभी भी गलत इस्तेमाल नहीं किया, अपने पद का कभी फ़ायदा नहीं उठाया। ये बात हम एक उदाहरण देकर भी समझ सकते हैं कि जब वे प्रधानमंत्री बने तो एक बड़े मिल के कारखाने में गए, जो कपड़ों का कारखाना था, वहाँ पर गए, लेकिन उस मिल का जो मालिक था वो बहुत खुश हो गया कि प्रधानमंत्री जी मेरे यहाँ पधारे हैं। वो खुशी के मारे उनकी खुशियों का ठिकाना नहीं था। वो एक से एक महंगी साड़ियाँ लाल बहादुर शास्त्री जी को दिखाते जा रहा था। लेकिन लाल बहादुर शास्त्री ने बड़ी विनम्रतापूर्वक कहा कि मुझे इतनी महंगी साड़ियाँ मत दिखाओ, मुझे कम दामों वाली साड़ियाँ दिखाओ। तो उस मिल के मालिक ने कहा, आप पैसे की चिंता मत कीजिए, उसकी कीमत की चिंता मत कीजिए, पैसा वैसा कुछ नहीं है आपके लिए। लेकिन लाल बहादुर शास्त्री जी ने कहा, नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं अपनी हैसियत के हिसाब से ही अपने कपड़ों का चुनाव करूँगा, मुझे कम कीमत वाली ही साड़ी चाहिए। तो इस तरह से उस मिल के मालिक ने बहुत ही कम कीमत वाली साड़ियाँ दिखाई और लाल बहादुर शास्त्री जी बड़ी खुशी खुशी उन साड़ियों को लेकर चले गए। तो ऐसे उन्होंने अपने पद का कभी गलत इस्तेमाल नहीं किया और कम साधन में अपने जीवन को कैसे व्यतीत करना, ये उनके जीवन की सबसे बड़ी अमूल्य कहानी थी। वे अपने फटे पुराने कुर्तों से भी रुमाल बनाते थे और उन रुमाल को भी बड़ी खुशी खुशी प्रयोग करते थे। कम साधन में भी जीवन को किसा खुशहाल जिस तरीके से जी सकते हैं, ये उनके जीवन से सीखा जा सकता है। उनकी पत्नी उनके कमीज़ों से रुमाल बनाती थी और वे उनका उपयोग करते थे। ये उनके जीवन की सबसे बड़ी सहजता और सरलता थी।
तो आज हमें साक्षात देखने को मिलती है। और आज हम कहते हैं कि देश का वो ऐसा सितारा था जो चमकता चमकता है और हमेशा चमकता रहेगा। आज उनके जीवन के ऐसी कई ऐसे प्रेरणादायक प्रसंग हैं जिन्हें हम याद कर उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि दे सकते हैं। और उनके महत्वपूर्ण कामों में एक शिक्षा के शिक्षा के अंदर भी बहुत अथक सुधार और प्रयास किया उन्होंने। उनका कहना था कि शिक्षा के माध्यम से ही हम अपने देश का विकास कर सकते हैं। ऐसे थे हमारे प्रधानमंत्री के अच्छे विचार और प्रेरणादायक प्रसंग जो हमारी हमारे जीवन को एक नई दिशा देते हैं, एक नया आयाम देते हैं। तो इस तरह से दोस्तों हम सच्चे विचारों के माध्यम से उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि दे सकते हैं। इस तरह से लाल बहादुर शास्त्री जी 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ में हमारे भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बने थे और उसी दिन उन्होंने प्रधानमंत्री पद की शपथ विधि को ग्रहण स्वीकार किया था। प्रधानमंत्री बनने के बाद 11 जनवरी उन्नीस सौ में ताशकंद समझौते के ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर कर दुर्भाग्यवशपूर्ण 11 जनवरी उन्नीस सौ में इनकी मृत्यु हो गई थी और हमारे देश के ये वीर और सपूत भारत माता के लाल हमसे अलविदा कहकर हमसे दूर चले गए थे। आज उनकी कमी हमेशा खलती रहेगी, लेकिन उनकी यादें और उनका नाम हमेशा हमारे दिलो दिमाग पर छाया रहेगा। हमारे दिल पर एक दस्तक देकर गए हैं कि मेरे देश के वासियों, इस देश की धरोहर को अब संभाल के रखना। तो आज उनके सपनों को ज़िंदा रखते हुए, उन्हें याद करते हुए सच्ची श्रद्धांजलि के साथ हम सब मिलकर एक साथ कहते हैं, जय जवान, जय किसान। और आज उन्हें याद करते हुए एक एक ऐसे आयाम को सिद्ध करते हैं, एक ऐसे सपने को स्वीकार करते हैं जो हमारे लाल बहादुर शास्त्री जी ने देखा था। आज इस जयंती के माध्यम से उनके सपनों को सजगता देते हुए अपने देश के प्रति हमर, हम भी हमेशा समर्पित रहेंगे, ऐसी भावना को जताते हुए आज हम उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि देते हैं। तो दोस्तों, इन्हीं शब्दों और विचारों के साथ उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि उनके चरणों में समर्पित करते हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत। नमस्कार।